हाय गाइस इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि Penis की जो लेंथ होती है और Penis की जो गर्थ या मोटाई होती है वो कैसे बढ़ाई जाती है। तो पहले तो आपको ये समझना चाहिए कि सबसे पहले जो लोगों के दिमाग में मिसकंसेप्शन ये होता है कि अगर Penis लंबा होगा तो वुमन को सेक्स के टाइम पे ज़्यादा सेटिस्फाई कर पाएंगे, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। Penis की मिनिमम लेंथ जो होती है वो फोर सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर तक अगर होगी तो भी वुमन को आप अपने सेक्स के टाइम पे सेटिस्फाई कर सकते हैं। उसका रीज़न क्या है कि वेजाइना के जो फीमेल की वेजाइना होती है उसकी एंट्रेंस पे ही छोटी सी क्लाइटोरिस होती है, उसके अंदर स्टिमुलेशन चाहिए होता है। अंदर तो ऐसा कुछ मैटर नहीं करता है, तो जो उसके स्टिमुलेशन के लिए तो फोर सेंटीमीटर की लेंथ मिनिमम सर्विस होती है। एनीवेज फिर भी देखो कि लोगों का क्या कंसेप्ट होता है कि Penis की लेंथ बढ़ानी है, Penis का साइज़ बढ़ाना है। साइज़ मतलब Penis का मैं अगर बात करूँ तो सपोज़ ये Penis है आपका, तो ये सपोज़ ये Penis है, तो इसमें क्या होगा, इसमें एक तो होती है लेंथ, मतलब ये ऐसे, मतलब Penis ऐसे लगा होता है। सपोज ये वाला पार्ट, अभी मैं नीचे वाला करके नहीं दिखा रहा हूँ, तो मैं ऐसे दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे Penis ऐसे लगा होता है, ठीक है, ऐसे आपकी बॉडी से ऐसे आगे ऐसे लगा होता है। तो एक तो होती है Penis की लेंथ, ठीक है, जो लोग बोलते हैं कि वो लंबा करना है उसको, और दूसरी थी गर्थ, मतलब कि ये वाले कि इसकी मोटाई बढ़ानी है, पतला है इसको मोटा करना है। तो Penis की ये दोनों भी करे जा सकते हैं सर्जरी से। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि जितने भी ये मार्केट में मिलते हैं ना कि ये वाला तेल लगा लो, वो तेल लगा लो, ऐसा लगा लो, वैसा लगा लो, वो सब फेक होता है। फेक नहीं होता तो मैं तो आपको पचास या फिर आप खुद इंटरनेट पे सर्च कर लो, आपको पचास वो मिल जाएंगे ऐसे, लेकिन वो रियल में फेक होते हैं। आपको मतलब अब पता नहीं किसी लोगों को कुछ असर होता है नहीं होता, बट इसका बहुत बड़ा मार्केट है, मतलब आप करोड़ों रुपए का मार्केट है, पब्लिक इसके ऊपर से पैसा खर्च, मतलब पैसा कमा रही है, और लोग बेवकूफ़ भी बन जाते हैं कि नहीं ऐसा होता है, ऐसा होता है और बढ़ जाता है, ऐसा Penis का साइज सच में बढ़ जाता है कोई तेल लगाने से या जड़ी बूटी खाने से, बट रियल में क्या ऐसा नहीं होता है। आज हम इसको साइंटिफिक तरीके से ही समझेंगे कैसे। देखिए Penis के अंदर क्या होता है कि आपके ये जो स्ट्रक्चर होता है Penis का, इसके अंदर क्या होता है, छोटी छोटी दो तीन मसल्स होती हैं, इनको हम लोग कॉर्पोरा कैवर्नोसा और कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम बोलते हैं। कॉर्पोरा कैवर्नोसा जो होती है वो ऊपर की साइड में होती है, वो दो होती है नंबर में इस तरह से, और corpora sponge, corpora cavernosa corpora spongiosum इसके नीचे होता है। तो मतलब ये ट्रायंगल शेप में से तीन मसल जो होती है, ऐसे दो ऊपर और एक नीचे बन जो होती है, और इसी से आपका Penis बनता है। अभी बात होती है कि Penis की लेंथ को या Penis की मोटाई को आप कैसे बढ़ा सकते हैं। तो पहले ध्यान रखो कि नॉर्मली अगर एवरेज लोगों का हम लोग देखें तो Penis का जो मेजरमेंट या Penis के, Penis की जो नापने का होता है वो दो तरह से होता है। एक तो होता है फ्लैसिड स्टेज में, मतलब जब आपका Penis बैठा हुआ होता है उस स्टेज में, तो उस स्टेज के अंदर एवरेज साइज जो अगर हम लोग बोलेंगे कितनी होती है, तो ये Around eight to ten centimetre तक ऐसे एवरेज लोगों का होता है। लोगों का कम भी होता है और वो तकलीफ़ वाली बात नहीं होती है। सबसे पहले ये क्लियर करो। तो अगर मैं एवरेज बात करूँ, मतलब बहुत से लोगों का बात करूँ, अगर मैं सर्वे करूँगा और लोगों को चेक करूँगा तो एट टू टेन सेंटीमीटर उनका बैठे हुए पेनिस के अंदर लेंथ उसकी होती है और गर्थ होती है, गर्थ गर्थ मतलब ये मोटाई भी अराउंड टेन सेंटीमीटर के आसपास होती है। और जब ये इरेक्ट हो जाता है, मतलब सेक्स के टाइम पे जब ये टाइट हो जाता है, तो इसकी साइज़ अराउंड फोर्टीन एटीन सेंटीमीटर तक पहुंच जाती है, एवरेज बात करूँगा, और गर्थ भी इंक्रीज हो जाती है। अभी सर मेड ऐसी कौन सी दवाई है जिससे कि हम लोग इसकी मोटाई को और चौड़ाई को बढ़ा सकते हैं? तो ऐसी कोई दवाई नहीं है। यस, ऐसी कोई दवाई नहीं है। ऑप्शन क्या है, सर्जरी से कैसे बढ़ाते हैं वो हम लोग बताते हैं। तो देखो सर्जरी सर्जरी से कैसे बढ़ाते हैं, प्लास्टिक सर्जरी में ही इसको करते हैं। अगर आपको कभी करवाना हुआ तो आप क्या करना है, आप मेरे पास मत आओ, आप कोई जो ऐड कर रहा है उसके पास ही मत जाओ। आप क्या करो, आप आपके जो सिटी के अंदर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज होता है उसके प्लास्टिक सर्जरी डिपार्टमेंट में जाओ, उन डॉक्टर से कंसल्ट करो कि डॉक्टर क्या क्या ऑप्शंस होते हैं, क्या क्या इफेक्ट होगा, क्या क्या साइड इफेक्ट होंगे, क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस होगी। ऐसे कोई भी अगर यूट्यूब पे प्रमोट करता है कि मैं ये कर देता हूँ सर्जरी मेरे पास आ जाओ, तो मैं एडवाइस नहीं करूँगा गाइस ऐसा करना। आपको पहले इन सब चीज़ों के लिए बारे में डिस्कस करना चाहिए। एनीवेज, तो कैसा होता है देखो, ये पेनिस का पेनिस का साइज़ हो गया। अभी मुझे बढ़ाना है पेनिस की मोटाई, मतलब इसकी चौड़, इसकी ये जो गर्थ है जिसको कि मैं पकड़ रहा हूँ, ये इसको मोटा करना है। तो मोटा कैसे करूँगा, आप खुद सोचो मोटा कैसे कर सकते हैं हम लोग। बिल्कुल बेसिक है, कैसे कर सकते हैं। अगर मैं इसके अंदर कुछ फिल कर दूं, मतलब ये जो पेनिस की चमड़ी है, देखो ऐसे आपको बताता हूँ, ये जो पेनिस की चमड़ी है, इस चमड़ी के नीचे अगर मैं कुछ रख दूंगा तो पेनिस मोटा हो जाएगा, राइट। तो मैं इसके अंदर नीचे क्या रख सकता हूँ ऐसा बताइए, आप सोचिए क्या रख सकता हूँ मैं। क्या कॉटन रखूँ इसके नीचे? नहीं, कॉटन तो रिएक्शन करती है। तो प्लास्टिक डाल दूँ इसके नीचे क्योंकि प्लास्टिक सर्जन हूँ? नहीं, प्लास्टिक भी नहीं डालेंगे, प्लास्टिक से भी तो रिएक्शन होता है, बाहर निकल जाता है प्लास्टिक। तो क्या डालेंगे? तो हम लोग कुछ ऐसा कुछ डालें बॉडी से ही निकाल के अपनी, ताकि वो रिएक्शन भी नहीं करे और वहाँ पे बना भी रहे। क्योंकि अगर हम लोग आर्टिफिशियल कुछ डालते हैं जिसको हम लोग इम्प्लांट बोलते हैं, तो इम्प्लांट क्या होता है, वो टाइम के बाद में बॉडी उसके लिए रिएक्शन दिखाती है और वो बाहर निकल जाता है। तो मैं बॉडी से कुछ ऐसा निकाल के इसके अंदर डाल देता हूँ। तो क्या डाल सकते हैं, सोचो सोचो क्या डाल सकते हैं। बहुत बेसिक चीज़ जो आपके पास बहुत सारा एक्सेस में होता है, क्या होता है, फैट, आपकी चर्बी। तो हम लोग क्या करते हैं, आपकी थाई, आपकी ये इनको फिर वही है, इसको थाइस को इसको टांग बोलते हैं। तो इसके आपके थाइस से हम लोग चर्बी निकाल लेते हैं, आपके पेट से चर्बी निकाल लेते हैं, कैसे, लाइपोसक्शन करके, ठीक है। उस चर्बी को निकाल के उस चर्बी को हम लोग प्रोसेस करते हैं मशीन के अंदर और फिर उस चर्बी को इंजेक्शन के अंदर फिल कर लेते हैं। और इंजेक्शन के फिल करने के बाद में ये जो आपकी पेनिस की चमड़ी है, इस चमड़ी के नीचे इंजेक्शन से वो हम लोग फैट को इंजेक्ट कर देते हैं पूरे चारों तरफ। तो क्या होता है, पेनिस आपका अब मोटा हो जाएगा। सपोज मैंने यहाँ पे फैट इंजेक्ट कर दिया तो पेनिस मोटा हो जाएगा, हो जाएगा। अगर सपोज अभी ये नॉर्मल है, ठीक है, लेकिन अगर मैं यहाँ से अपने पेट से लाइपोसक्शन से फैट निकाल के इस चमड़ी के नीचे डाल दूंगा पेनिस की, तो पेनिस से मोटा हो जाएगा। ये इधर से भी होगा, इधर से भी होगा, इधर से भी होगा, सब तरह से, तो पेनिस मोटा हो गया। तो ये एक तरीका है पेनिस में फैट का इंजेक्शन डालना, और ये बहुत कॉमनली होता है क्योंकि जितने भी तरीके हैं, चार पांच तरीके होते हैं सर्जरी करने के, उनमें ये ईजिएस्ट होता है और ईजिएस्ट भी होता है और पेशेंट के लिए भी कॉम्प्लिकेशन बहुत कम होती है। तो पहला तरीका तो क्या हो गया, इसके अंदर फैट डाल देने का। दूसरा तरीका क्या होता है, दूसरा तरीका भी सोचो, इसके अंदर हम लोग कुछ और भी डाल सकते हैं फैट के अलावा, आपकी बॉडी से निकाल के क्या डाल सकते हैं, हड्डी नहीं, और क्या डाल सकते हैं, सोचो सोचो सोचो। तो हम लोग क्या करते हैं, आपकी बॉडी का जो इंग्वाइनल पार्ट होता है ना, जहाँ पे एक्स्ट्रा स्किन होती है, उस स्किन को निकालते हैं, उसको डी एपिथेलाइज करते हैं। अभी डी एपिथेलाइज क्या होता है मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा समझना, बट आप इतना समझो, यहाँ से नहीं निकालेंगे लेकिन समझाने के लिए बता रहा हूँ कि देखो मैंने यहाँ से ऐसे चमड़ी की एक स्ट्रिप निकाली, छोटी चमड़ी, इतनी सी चमड़ी, और इस चमड़ी को बंद कर दिया, तो जो एक्स्ट्रा चमड़ी थी, जो एक्स्ट्रा लूज लूज चमड़ी, इसको मैंने निकाल लिया। अब इस चमड़ी के ऊपर की लेयर को हटा दूंगा और बाद में वो जो शीट बनेगी उस शीट को मैं पेनिस के अंदर ऐसे इंसर्ट कर दूंगा। इसको हम लोग बोलते हैं क्या, बोलो क्या बोलेंगे इसको, डर्मल इम्प्लांटेशन। पेनिस के अंदर डर्मिस की शीट डाल देना, तो पेनिस के अंदर डर्मिस शीट डाल देंगे। सपोज इस चमड़ी के नीचे एक शीट और डाल दूंगा चमड़ी की, तो ये मोटा हो जाएगा, गुड, मोटा हो जाएगा, बिल्कुल मोटा हो जाएगा। तो ऐसे भी हम लोग पेनिस की लेंथ को इंक्रीज़ करते हैं। ये दूसरा तरीका हो गया। पहला तरीका क्या था, फैट डालना, जो कि बहुत ईजी है, और अगर आप लोग को कभी करवाना है तो आप पहला ऑप्शन वही रखो हमेशा, फैट इंजेक्शन करना। By the way fat injection कैसे करते हैं, इसके लिए ऑलरेडी मैंने एक डेढ़ साल पहले वीडियो बनाया हुआ है। उसमें पेशेंट एक बच्चा था, बच्चा मतलब बारह साल का था, उसको यहाँ पे पीछे की साइड में उसके हिप पे ऐसा खड्डा सा बन गया था, उस खड्डे को हमको भरने के लिए हमने वहाँ पे पेशेंट का फैट निकाल के उसके वहाँ पे खड्डे में डाल के उसको भर दिया। वैसे हम लोग पेनिस में भी डालते हैं। तो आपको अगर देखना है तो अभी क्या करो, आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस वीडियो का, वो देख लो, तो आपको समझ में आ जाएगा फैट इंजेक्शन कैसे करते हैं। ठीक है, बहुत ही बेसिक प्रोसीजर होता है, मतलब पूरा प्रोसीजर मिला के एक घंटे में ख़त्म हो जाता है, इतना छोटा प्रोसीजर होता है फैट इंजेक्शन। एनीवेज, तो दूसरा तरीका मैंने ये बता दिया। तीसरा तरीका क्या होता है कि वो लोग क्या करते हैं हम लोग कि एक पेशेंट की वेन निकाल लेते हैं पाँव से, उस वेन को यहाँ पे एक एक्स्ट्रा वेन को डाल देते हैं एनास्टोमोस करके, माइक्रो सर्जिकल प्रोसीजर होता है। तो उसमें क्या होता है, जब भी आपका पेनिस इरेक्ट होता है तो उसमें एक्स्ट्रा वेनस फ्लो जाता है और वो बढ़ जाता है। बट ये प्रोसीजर इतना कॉमनली यूज़ नहीं होता है। तो ये मेनली प्रोसीजर दो ही यूज़ होते हैं, पहला कौन सा हो गया फैट डालना, दूसरा हो गया डर्मिस को डालने का, डर्मल इम्प्लांटेशन। इसके अलावा कुछ आर्टिफिशियल इम्प्लांट्स भी आते हैं, बट हम लोग प्रेफर करते हैं कि पेशेंट की बॉडी का टिश्यू लो ताकि रिएक्शन कम से कम हो। और हमेशा यही प्रिंसिपल होता है सर्जरी का कि आपको जब भी अवेलेबल हो तो पेशेंट की बॉडी का टिश्यू लो। जैसे आपने देखा होगा कुछ पेशेंट का कान नहीं होता है तो हम लोग उसका कान बनाते हैं, तो कान बनाने के लिए हड्डी कहाँ से लेते हैं हम लोग, पेशेंट के चेस्ट के यहाँ से कॉस्टल कार्टिलेज निकाल के उसको यहाँ डालते हैं ताकि उसकी रिएक्शन बहुत कम होती है। तो ये प्रिंसिपल होता है। तो ये बात हो गई पेनिस की मोटाई बढ़ाने की, किससे पेनिस की मोटाई बढ़ जाती है। अब बात करूंगा पेनिस की लेंथ कैसे बढ़ाएंगे। तो देखो क्या होता है, पेनिस आपकी बॉडी में इधर यहाँ पे लगा होगा, ठीक है, नीचे की साइड में। तो नीचे की साइड में कैसे लगा होता है, ये अभी थोड़ा सा दिखाता हूँ मैं आपको। तो देखो पेनिस क्या होता है आपकी बॉडी के यहाँ इस साइड में होगा, ठीक है। तो ये जितना पेनिस आपको दिख रहा है उतना उससे ये कुछ तीन चार सेंटीमीटर अंदर की साइड में भी होता है, चमड़ी के अंदर, इस तरह से। तो अभी हम लोगों को क्या करने का है, सपोज मेरे पेनिस इस तरह से अंदर चमड़ी के अंदर है, ठीक है, इतना चमड़ी के अंदर है और ये मेरा नॉर्मल लेंथ है। तो अभी मैं क्या करूँगा, ये पेनिस और स्किन के बीच में कुछ लिगामेंट्स होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं प्यूबो प्रोस्टेटिक लिगामेंट। ऐसे अगर मैं उन लिगामेंट, उसकी वजह से पेनिस जैसे ऐसे लिगामेंट्स होते हैं, ऐसे दो लिगामेंट्स, राइट, ऐसे दो लिगामेंट्स, उसकी वजह से पेनिस आगे नहीं निकलता ज़्यादा, ठीक है, इरेक्ट हो गया, ये फ्लैसिड इरेक्ट पर आगे नहीं निकला। अगर मैं ये लिगामेंट में कट कर दूंगा ऐसे तो क्या होगा, फिर ये पेनिस की एक्स्ट्रा लेंथ अंदर से जो बॉडी के अंदर पेनिस है वो आ जाएगी। तो इस तरह से हम लोग पेनिस को लेंथ लेंथ नहीं कर सकते हैं। गाइज प्लीज़ इस चीज़ को माइंड मत करना, अगर आप डॉक्टर हैं तो आपको समझाने के लिए सब करना पड़ता है और आपको इस चीज़ को गलत भी नहीं लेना चाहिए। तो इस तरह से हम लोग प्यूबो प्रोस्टेटिक लिगामेंट रिलीज करके पेनिस की लेंथ बढ़ाते हैं। लेकिन रुको, इतना ईजी नहीं होता है पेशेंट के लिए। क्यों? डॉक्टर के लिए ईजी इसलिए होता है कि उनको तो सिर्फ वो लिगामेंट काटने होते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को वहाँ पे ऊपर इंसिजन लेना होता है और वो लिगामेंट को आइडेंटिफाई करके उनको कट कर देना होता है और पेनिस की दो सेंटीमीटर की लेंथ बढ़ जाती है। लेकिन वो पेनिस वापस से अंदर चल जा सकता है, वापस से वो लेंथ छोटा हो सकता है। तो वो अवॉइड करने के लिए आपको छः महीने तक पेनिस के ऊपर वजन लगा के रख लटकाना होता है। मतलब सोचो अब क्या होगा, मतलब आपके पेनिस के आगे एक वजन लटका देंगे हम लोग, वजन भी कम वजन नहीं होता है, कम से कम पाँच से लेके दस पाउंड का वजन, पाँच से दस पाउंड का वजन, समझ में आया? इतना वजन पेनिस से लटका है तो पेनिस क्या होता है, स्ट्रेच खिंचता रहता है, खिंचता रहता है, खिंचता रहता है, तो वापस से चिपकता नहीं। तो ऐसा आपको थोड़ा लंबे टाइम तक करना होता है। तो ये इतना ऐसे नहीं है, पेशेंट को बाद में फॉलोअप थोड़ा स्ट्रिक्टली लेना होता है। तो इस तरह से हम लोग पेनिस की लेंथ को इंक्रीज़ करते हैं, लंबाई को इंक्रीज़ करते हैं और पेनिस की मोटाई को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं सर्जरी के थ्रू। मेडिसिन से ये बिल्कुल नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है, बिल्कुल नहीं होता है। कोई तेल लगाने से बिल्कुल नहीं होता है, कोई स्प्रे लगाने से बिल्कुल नहीं होता है। अगर आपको कोई ऐसा बोलता है, आपने देख, कभी आप ट्रेन से ट्रेवल करते हो तो आपने देखा होगा वहाँ रास्ते में बोर्ड लगे होते हैं कि लिंग की लंबाई बढ़ाओ और ये बढ़ाओ वो बढ़ाओ। गाइस बिल्कुल नहीं होता है, मैं बता रहा हूँ आपको, बिल्कुल नहीं होता है। ऐसा कोई करता तो मतलब सीरियसली आप उसको अमीर बना रहे हैं, आप उससे बेटर तो कंट्री के अंदर आप प्रधानमंत्री सहायता कोष के अंदर मनी डोनेट कर दो, लेकिन ऐसे लोगों के पास मत जाओ, ठीक है। और दूसरी चीज़ है कि यूट्यूब यूएसए से एक पार्सल आया था मेरे लिए, ये पार्सल, तो ये पार्सल खोल नहीं पाया था मैं, तो फिर मैंने आज खोला इसको। ये एक्चुअली पाँच छः दिन पहले डिलीवर हो गया था और इसमें सिल्वर प्ले बटन था। तो थैंक यू ऑल, सबने जिसने सब्सक्राइब कराया और जो सब्सक्राइब नहीं करते उन सब उन सबको थैंक यू वीडियो वॉच करने के लिए और मुझे सिल्वर प्ले बटन दिलाने के लिए। और या और बाकी कुछ लोगों का क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर पेनिस जो है वो थोड़ा टेढ़ा है, थोड़ा जो तो, थोड़ा नॉर्मली पेनिस जो होता है वो टेढ़ा ही होता है, उसके लिए आप टेंशन मत लो। अगर बहुत ज़्यादा टेढ़ा है तो फिर आपको डॉक्टर से दिखाना चाहिए। अब किस डॉक्टर को दिखाएं तो पेनिस के प्रॉब्लम्स जो होते हैं वो प्लास्टिक सर्जन भी सॉल्व देखता है। अभी जो पेनाइल लेंथिंग की प्रोसीजर है ना, जो मैंने आपको बताया, ये तो प्लास्टिक सर्जन ही करता है। ये यूरोलॉजिस्ट करते हैं मुझे तो पता नहीं है, लेकिन हम लोग यहाँ तो हम लोग प्लास्टिक सर्जन ही करते हैं ये वाले, ये पेनिस को बढ़ाना, छोटा करना, इवन नया पेनिस बनाना भी। इवन हम लोग के हॉस्पिटल में तो यूरोलॉजी डिपार्टमेंट प्लास्टिक सर्जन को ही बुलाता है अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम होती है तो। तो बाकी और पेरोनीज डिजीज़ के बारे में लोग पूछते हैं कि डॉक्टर पेरोनी डिजीज़ क्या होती है। पेरोनी डिजीज़ क्या होती है कि आपके पेनिस के अंदर ना फाइब्रोसिस, आपके पेनिस के ऊपर एक बक्स फेशिया होता है, बक्स फेशिया। तो उस बक्स फेशिया में क्या होता है, फाइब्रोसिस हो जाता है। फाइब्रोसिस मतलब एक अलग तरह की वो कोशिकाएं या सेल्स होती हैं जो कि फाइब्रस टिश्यू बनाती है, उसकी वजह से आपकी पेनिस की लेंथ छोट जाती है, पेनिस के अंदर कर्व बनने लग जाता है। तो उसका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं पेरोनी डिजीज़ का? तो पेरोनी डिजीज़ के ट्रीटमेंट के अंदर हम लोग क्या करते हैं, पहले तो ये देखते हैं कि किस दवाई की वजह से वो आपको हो रहा है, वो दवाई को रोकते हैं। इसके अलावा कुछ ऑटो एंटीबॉडीज़ है तो उसके लिए स्टेरॉइड्स देते हैं, और कई बार हम लोग को छोटी सी सर्जरी करके उन बैंड्स जो बन जाते हैं उनको रिलीज़ भी करना होता है। तो वो पेरोनी डिजीज़ के बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। अगर आप फिर भी आपकी क्वेरी तो आप कमेंट में डाल दो, कुछ टॉपिक से वीडियो बना दो कमेंट डाल दो तो मैं वीडियो बना लूँगा। इंस्टाग्राम पे जाकर आप फॉलो कर सकते हैं, कॉल मी फॉर ऐप पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं। कॉल मी फॉर ऐप को प्ले स्टोर डाउनलोड करनी है और शाम को आठ से लेकर और शायद एक घंटे का टाइम है उसमें आप मुझे कॉल कर सकते हैं। या that's all. So thanks for watching it, have a nice day, bye bye.